आप सभी को राधे राधे। आज मैं किचन के छः ऐसे tips लेके आई हूँ जिसे आप अगर फॉलो करते हैं ना तो आपके काम बहुत ही आसान हो जाएंगे। बहुत छोटे छोटे हैं लेकिन बहुत काम आने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। पसंद आए तो प्लीज़ अपना प्यार ज़रूर दीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स का शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, सेम नेम से आप मुझे फॉलो कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर केला लिया है। देखिए केला तो हम सभी खाते हैं और उसका छिलका फेंक देते हैं, तो आज हम केले से कोई रेसिपी नहीं बनाने वाले हैं। आज हम केले के छिलके का बहुत ही अच्छा इस्तेमाल करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं छिलके को निकाल लेती हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो केला का छिलका खा के ऐसे डस्टबिन में डाल देते हैं, लेकिन इसे फेंके नहीं, उसको थोड़ा सा आप यूज कर सकते हैं। पहले तो आप अपने फेस के ऊपर लगा सकते हैं, तो आपके फेस पे अगर जो स्किन ऑयली होता है ना उससे आपको छुटकारा मिलेगा। और दूसरा आप इसे पैरों में लगाइए, जिनके पैर फटते हैं, पैरों में अगर छाले हो जाते हैं या फिर कभी-कभी किसी के पैरों में ना सफ़ेद सफ़ेद सी पपड़ी सी छूटती है, तो वहाँ पर आपको ना रेगुलरली आपको ये फॉलो कीजिएगा। अगर केले का छिलका अपने पाँव में इस तरीके से पाँव के तलवे में लगाते हैं ना तो आपको 10 से 15 दिन में राहत मिलेगा। पैरों में जलन हो तो आप इसे लगाइए, आप इसे फॉलो कीजिए। जब तक आप इसे करेंगे नहीं आपको पता नहीं चलेगा। अगर आपको इन सब चीज़ों में से कुछ भी प्रॉब्लम है तो केले को छिलके को कभी फेंके ना, यूज कीजिएगा और बताइएगा कैसा है ये हैक। पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा गोभी को लेकर। देखिए हम गोभी लेके आते हैं और उसे धोते हैं ऐसे और फिर फ्रिज में रख देते हैं। तो कभी आपने सोचा है गोभी में बहुत सारे कीड़े होते हैं, ऐसे छोटे-छोटे कीड़े होते हैं जो हम फ्रिज में गोभी रख देते हैं, फिर वो कीड़े निकल के और दूसरी चीज़ों में भी जा सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको क्या करना है, गोभी जो होता है ना उसके पीछे वाले जो पार्ट होते हैं वो हमें निकाल लेने इस तरीके से। और अब हमें क्या करना है, अब चलते हैं हम गैस की तरफ। गैस को करते हैं ऑन और उसके ऊपर हम गोभी को इस तरीके से रख देना है। हमें पकाना नहीं है, बस इस तरीके से आप देखिए मैंने यहाँ पर एक कांटा वाला चम्मच में इसे फंसा लिया है और इस तरीके से तेज़ आंच पे हमें थोड़ी देर इसे रखना है। बस सेकंड के लिए रखना, मिनट के लिए नहीं रखना। कुछ सेकंड के लिए आपको इस तरीके से करना है। इससे क्या होगा, अगर इसमें छोटे-छोटे कीड़े जो होंगे ना वो बाहर निकल जाएंगे। फिर आप इसे ठंडा थोड़ा सा कर लीजिए, फिर इसे फ्रिज में स्टोर कीजिए। तो ये सिंपल सा है कि अगर आप बरसात के दिनों में गोभी लेके आते हैं तो इस तरीके से ज़रूर करें। बरसात के दिन में नहीं, कभी भी आप गोभी लाते हैं तो इस तरीके से आप ज़रूर फॉलो करें। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा, देखिए हम सभी के घर में जो हमारा डाइनिंग एरिया तो वहाँ पे एक गलीचा ज़रूर होता है। तो उसमें क्या होता है एक प्रॉब्लम कि कुछ जो गलीचे के कॉर्नर्स होते हैं ना इस तरीके से मुड़ जाते हैं। देखिए मेरा तो इतना मुड़ा नहीं है, बट कभी-कभी क्या होता है ना बहुत ज़्यादा मुड़ जाता है, फिर उसमें आते जाते ना पाँव में लगता है, फिर हम बच्चे छोटे जो होते हैं ना गिरने का ज़्यादा डर रहता है। तो आपको क्या करना है, अगर गलीचा का जो कॉर्नर है मुड़ गया है तो आपको ले लेना है बर्फ़।
यहाँ पर मैं छोटे छोटे क्यूब ले रही हूँ। अगर आपका जो गलीचे का कॉर्नर है ज़्यादा मुड़ा हुआ है, कोना ज़्यादा मुड़ा हुआ है, तो आपको क्या करना है, कटोरी में बर्फ़ जमा लीजिए और इस तरीके से जो आपका पार्ट मुड़ा हुआ है वहाँ पे बर्फ़ को रख दीजिए। आपको रात भर रखना है और सुबह देखिएगा ये अच्छे से टाइट हो जाएगा। तो ये इस tips को फॉलो कीजिएगा, पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा एप्पल को लेकर। तो देखिए हम बाज़ार से एप्पल ख़रीद के लेके आते हैं और क्या करते हैं ना, इसे ऐसे ही धोया और खाया। बहुत सारे लोग तो ऐसे ही जैसे उठा के मुंह में डाल लेते हैं, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। अभी क्या बहुत हर चीज़ में मिलावट होता है, पर थोड़ी बहुत अगर ध्यान दे तो अपने हेल्थ को सही रख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, जब भी आप बाज़ार से एप्पल लेके आए थोड़ी देर उसे फ्रिज में रखें, क्योंकि फ्रिज में रखने से क्या होगा, जो फ्रूट के ऊपर वैक्स लगा होता है ना वो जम जाता है। और थोड़ी देर रखने के बाद आप उसे किसी कपड़े से पोंछ के देखें, अगर उसके ऊपर वाइट वाइट पपड़ी सी निकलती है तो आप उसे छिलका सहित कभी ना खाएं, उसे छिलका निकाल के ही खाएं और बच्चों को भी ना दें, जो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। और जो एप्पल के ऊपर वैक्स होता है ना, बड़े क्या बच्चे क्या किसी के लिए अच्छा नहीं होता। तो कभी भी एप्पल लाए उसे फ्रिज में रख के देखें, चेक करने के बाद ही आप खाएं। अगर हो सके तो छिलका निकाल के ही खाएं, क्योंकि आजकल हर चीज़ में मिलावट रहती ही रहती है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए एप्पल काट के हम खाते हैं, अगर थोड़ी देर भी रख देते हैं तो वो काला पड़ जाता है। तो आपको क्या करना है, एप्पल को कुछ इस तरीके से कट कर लेना है, नीचे तक नहीं कट करना है, नीचे से जुड़े रहने देना और इस तरीके से रबड़ से टाइट कर देना। टाइट करने के बाद अपने बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, ये काला बिल्कुल भी नहीं होगा। इस तरीके से जुड़ा रहेगा तो ये बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। एक छोटा सा हैक है, पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए। और दूसरा तरीका है कि आपको क्या करना है, एप्पल को कट कर लेना है और एप्पल कट करने के बाद आपको ऐसे ही नहीं रखना है। एप्पल कट करने के बाद आपको थोड़ा सा पानी में नींबू, थोड़ा सा नींबू और थोड़ा सा नमक डाल के पानी में डिप करके थोड़ी देर छोड़ दीजिए। फिर आप इसे बच्चों के टिफ़िन में दीजिए या फिर ट्रैवल में आप जा रहे हैं तो ले जाइए, तो ये बिल्कुल काला नहीं पड़ेगा। तो ये छोटे-छोटे tips हैं जिसकी वजह से आप जो डेली यूज़ में ले सकते हैं और अगर इसे फॉलो करते हैं तो आपके काम भी बहुत आसान हो जाते हैं। तो प्लीज़ अगर थोड़ा सा भी tips आपको अच्छा लगता है, यूज़फुल लगता है तो लाइक कीजिएगा और कौन सा tips आपको सबसे अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं रोज़ नए वीडियो डालती हूँ और कौन सी आपको अच्छी लगी tips कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा कंघी को लेकर। देखिए कंघी हम सभी यूज़ करते हैं, उसमें क्या होता है ना, कुछ दिनों में कुछ इस तरीके से गंदगी हो जाती है। तो आज हम कंघी की क्लीनिंग करेंगे बिना पानी के। एकदम सिंपल तरीका है। आपको क्या करना है, ले लेना है पाउडर। जो भी आपके घर में पाउडर हो, कोई एक्सपायर पाउडर हो वो भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है क्योंकि हमें इसे यूज़ नहीं करना है खाने में लगाने में, बस हम इसे क्लीनिंग में यूज़ करने वाले हैं।
तो मेरे पास ये छोटा वाला पॉन्ड्स पाउडर जो होता है ना वही है, मैं इसके ऊपर इस तरीके से डाल दे रही हूँ। और डालने के बाद आपको वेट नहीं करना है, बस फटाफट कोई पुराना टूथब्रश लेना है और इस तरीके से आपको सफाई स्टार्ट कर देनी है। अगर आपके पास वो डाई करने वाला ब्रश है तो आप वो भी ले सकते हैं, उससे भी क्लीन हो सकता है। और यहाँ पर मैं टूथब्रश ले रही हूँ।
टूथब्रश से इसे मैं क्लीन कर रही हूँ और थोड़ा सा पाउडर मैं यहाँ पे और डाल रही हूँ। और डालने के बाद आपको बस ब्रश को नीचे ऊपर करना है, इससे आपका जो कंघी अच्छे से क्लीन हो जाएगा। बहुत सिंपल सा तरीका है, बिना पानी के आप इस तरीके से। और सबसे बड़ी बात है कि कंघी में जो चिकनाहट लगी होती है, जो हम कंघी यूज़ करते हैं, बालों में तेल लगाते हैं ना, वो पाउडर अच्छी तरीके से निकाल देता है। तो यहाँ पर आपको कोई साबुन सरफ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसके ऊपर पाउडर डालिए और इस तरीके से ब्रश को थोड़ा ऊपर नीचे कीजिए और कंघी आपकी क्लीन हो जाएगी। तो गंदी से गंदी कंघी भी आप सिर्फ पाउडर से क्लीन कर सकते हैं। ये छोटे-छोटे tips जो आपको बहुत काम आने वाले हैं, अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो आपकी डेली की लाइफ जो है ना बहुत आसान हो जाएगी। आप इसे फॉलो कीजिएगा और वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और आपको कौन सी tips सबसे अच्छी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैं आपसे फिर मिलूंगी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.